सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। क्रिकेट के हर फॉर्मेट में टीम इंडिया को ऊंची राहों पर ले जाने वाले कप्तान विराट कोहली ने बीसीसीआई के सामने खिलाड़ियों की सैलरी का मुद्दा उठाया है। विराट कोहली ने अधिकारियों से खिलाड़ियों की सैलरी बढ़ाने की मांग की है। वैसे इस साल टीम इंडिया के टॉप खिलाड़ियों की सैलरी बढ़ी थी और उनकी सैलरी दोगुना कर दी गई थी। खिलाड़ियों की सालाना कमाई 3 लाख डॉलर तक पहुंच गई थी, मगर विराट इसमें और इजाफा चाहते हैं। टीम इंडिया और बीसीसीआई के बीच सालाना करार 30 सितंबर को खत्म हो चुका है और अब जल्द ही नए कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे। इसी को देखते हुए विराट कोहली बोर्ड से सैलरी बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। खबरों के मुताबिक विराट कोहली ने सैलरी का मुद्दा रवि शास्त्री और एम एस धोनी के सामने भी उठाया और उनके साथ इस मुद्दे पर चर्चा की है। खबरों के मुताबिक अब ये तीनों ही खिलाड़ी प्रशासकों की समिति से मिलकर सैलरी मुद्दा उनके सामने रख सकते हैं। खिलाड़ियों का बीसीसीआई से सैलरी बढ़ाने की मांग करना जायज भी है, क्योंकि देखा जाए तो भारतीय टीम का शेड्यूल इस समय बहुत ही बिजी चल रहा है। किसी भी खिलाड़ी को खेल से आराम नहीं मिल रहा है। ऐसे में विराट कोहली ने अपने सब खिलाड़ियों के परिश्रम को ध्यान में रखते हुए बीसीसीआई को सैलरी में बढ़ोतरी का प्रस्ताव रखा है। इसी वजह से धोनी और कोहली को बहुत ही अच्छा लीडर माना जाता है। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।